नमस्ते जी, कैसे हो आप सब? तो इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी A Tiger For Malgudi. ये एक नॉवेल है जो लिखी है R.K Narayan ने एंड ये नॉवेल पब्लिश हुई है उन्नीस सौ तिरासी में। A Tiger For Malgudi की जो स्टोरी है ये एक टाइगर द्वारा फर्स्ट पर्सन में कही गई है। ये स्टोरी टाइगर एंड एक मॉन्क की है जिसमें टाइगर मॉन्क से अटैच्ड हो जाता है एंड मॉन्क फिर टाइगर की पूरी टेक केयर करता है। मतलब कि जो मॉन्क एंड टाइगर है उन दोनों में एक बहुत ज़्यादा हेल्दी रिलेशन बिल्ड हो जाता है, दोनों बहुत ज़्यादा क्लोज फ्रेंड्स हो जाते हैं। In this novel Narayan uses the myth of Buddha's enlightenment. तो समरी डिस्कस करने से पहले मैं आपको A Tiger For Malgudi novel के मेन करेक्टर्स बता देती हूँ। तो सबसे पहला करेक्टर है राजा। ये एक टाइगर है एंड इसका ये जो नाम है ये तब पड़ता है जब इसे सर्कस में ले जाया जाता है पकड़ के, एंड ये आपको स्टोरी में आगे क्लियर हो जाएगा। उसके बाद है कैप्टन। कैप्टन जो है वो लीडर है सर्कस का। एंड थर्ड है मास्टर। मास्टर जो है एक स्पिरिचुअल पर्सन है, एक मॉन्क है। तो अब स्टार्ट करते हैं इस नॉवल की summary. A Tiger For Malgudi novel एक टाइगर से शुरू होती है जिसे बाद में राजा का नाम दिया जाता है जब उसे पकड़कर सर्कस में ले जाया गया। राजा जो कि एक टाइगर है ये अपनी प्रीवियस लाइफ को डिस्कस करता है, मीन्स कि अपने जीवन की जो प्रीवियस स्टोरीज हैं उन्हें बताता है। एक दिन राजा को अपनी पास्ट की मेमोरीज याद आती हैं कि कैसे वो भारत के जंगलों में रहता था, जहाँ पे वो पैदा हुआ, बड़ा हुआ। राजा सुनाता है कि जवानी के दिनों में ये बहुत ही ज़्यादा भयंकर शिकारी था जिससे जंगल के अन्य जानवर बहुत ज़्यादा डरते थे। राजा मैम्पी हिल्स रेंज में रहता था एंड ये और जानवरों को बहुत ज़्यादा डोमिनेट करता था। एंड वो जानवर जो टाइगर राजा यानी कि राजा है वो टाइगर है, तो मैं कहीं पे टाइगर बोलूँगी कहीं पे राजा बोलूँगी तो आप समझ जाना। तो जंगल के वो जानवर जो राजा का आदर नहीं करते थे उन्हें ये बहुत ज़्यादा पनिश करता था, मतलब उनको शिकार करके खा जाता था। फिर एक दिन टाइगर की स्ट्रेंथ की असली परीक्षा तब होती है जब उसका सामना जो है एक फीमेल टाइगर से होता है। राजा जो है वो फीमेल टाइगर को उसके रास्ते से हटने के लिए कहता है, बट जो फीमेल टाइगर है वो राजा की आज्ञा का पालन नहीं करती है एंड ये दोनों फिर एक दूसरे पर हमला कर देते हैं। इन दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा घमासान लड़ाई होती है एंड दोनों ही बुरी तरह से घायल हो जाते हैं। फिर एक जैकल आता है एंड वो इन दोनों की हालत को देखता है। ये बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान जैकल होता है। ये इन दोनों को समझाता है कि इन्हें आपस में लड़ाई नहीं करनी चाहिए एंड ये दोनों जो है जैकल की बात को मान जाते हैं। एंड जैसे जैसे टाइम बीतता है ये दोनों आपस में फ्रेंड्स बन जाते हैं एंड समय बीतने के साथ साथ ये दोनों फिर एक परिवार भी शुरू कर देते हैं, मतलब कि हस्बैंड वाइफ बन जाते हैं ये दोनों। इसके बाद आगे राजा बताता है, राजा यानी कि जो टाइगर है वो बताता है कि फिर एक दिन जब उसकी वाइफ मतलब कि जो फीमेल टाइगर है वो शिकार पर जाती है तो वो वापस नहीं आती है। तो जो राजा के तीन बच्चे हैं जो शावक हैं वो अपनी माँ की तलाश के लिए जाते हैं, लेकिन ये तीनों भी घर नहीं लौटते हैं।
फिर जो राजा है वो अपनी फैमिली की तलाश में खुद जाता है तो उसको पता चलता है कि उसका जो परिवार है उसको शिकारियों द्वारा मार दिया गया है। राजा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। राजा गुस्से में शिकारियों का पीछा करते हुए उनके गांव में पहुंच जाता है। वहाँ वो उनकी भेड़ बकरियों पर हमला करके उनको मार डालता है। बट राजा का ऐसे निडर होकर गांव के पशुधन को नष्ट करने से जो गांव वाले हैं वो अपने पशुओं की सेफ्टी के लिए बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाते हैं। फिर एक दिन उसे सर्कस के लीडर कैप्टन द्वारा स्टील की केज में पकड़ लिया जाता है। ये कैप्टन राजा को सर्कस ले जाता है, जहां कैप्टन एंड उसकी वाइफ रीता जो है वो एक जुबली शो की तैयारी कर रहे थे। राजा को सर्कस के लिए अलग अलग तरह की ट्रेनिंग्स दी जाती हैं, जैसे सर्कस के अखाड़े के चारों ओर दौड़ना, फ्लेमिंग ऑब्स्टेकल के ऊपर से जंप करना। एंड राजा को एक सबसे स्पेशल ट्रेनिंग भी दी जाती है जिसमें राजा को बकरी के साथ दूध पीना होता है। कुछ दिनों तक सब कुछ ठीक चलता है, बट एक दिन ऑडियंस की वजह से जो राजा है वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है एंड सडनली वो एग्रेशन में उस गोट को अटैक करके सबके सामने मार डालता है। एंड इस कारण फिर जो कैप्टन है वो राजा को शो से निकाल भी देता है। इस घटना के कुछ टाइम बाद मदन नाम का एक फिल्म डायरेक्टर जो है वो कैप्टन से मिलने आता है ताकि वो अपनी एक मूवी में राजा का यूज़ करे। एंड जो कैप्टन है वो मान जाता है। बट जो फिल्म में जग्गू नाम का एक करेक्टर होता है उसको जो है राजा के साथ फाइटिंग सीन देना होता है। जो जग्गू है वो राजा के साथ शूटिंग नहीं करना चाहता था because वो राजा को देखकर बहुत ज़्यादा डर गया होता है। फिर एक दिन जो कैप्टन है वो राजा को कंट्रोल करने के लिए रॉड से मारता है एंड इस मार से राजा कंट्रोल होने के बजाय इस हद तक गुस्सा हो जाता है कि वो कैप्टन को ही मार डालता है। कैप्टन की डेथ के बाद राजा वहाँ से भाग जाता है एंड जो फिल्म की शूटिंग है वो भी नहीं हो पाती है। फिर इसके बाद जो राजा है वो सर्कस से भागकर एक दूसरे शहर मालगुड़ी में चला जाता है, जहां लोग उसको देखकर बहुत ज़्यादा डरते हैं। बट अब जो राजा है वो बदल चुका है, उसे जो है वायलेंस में कोई भी इंटरेस्ट नहीं होता है, वो तो बस अब अपना मतलब जो फ्रीडम है उसको एंजॉय करना चाहता है। राजा जो है वो सड़कों पर घूमता है, गलियों में घूमता है एंड रेस्टोरेंट एंड कैफ़े में देखता है और आखिरकार ये एक दिन जो है स्कूल के बच्चों को फॉलो करता हुआ स्कूल में चला जाता है, जहां ये हेडमास्टर के ऑफिस में जाकर जो है फ्लोर पर सो जाता है। बट जो हेडमास्टर है वो राजा को देखकर बहुत ज़्यादा डर जाता है, डर के मारे मदद के लिए पुकारता है। फिर अल्फोंस नाम का एक शिकारी राजा को मारने के लिए अपनी बंदूक लेकर स्कूल पहुंचता है, बट अल्फोंस को मेन डोर से ऑफिस में सीधे घुसना रिस्की लगता है। इस बीच एक स्पिरिचुअल मैन जिसको मॉन्क भी कहा जाता है वो वहाँ पर पहुँचता है एंड इस मॉन्क को जो है राजा ने नॉवल में मास्टर का नाम दिया है, राजा जो हमारा प्रोटैगनिस्ट है। एंड मास्टर जो है वो इकट्ठी भीड़ को जो है शांत करने की कोशिश करता है, उनको एनकरेज करता है कि उनको डरना नहीं है। दूसरी ओर जो अल्फोंस है वो प्लान बनाता है कि वो बाहर से एक सीढ़ी पर चढ़कर जो है इमारत की छत के माध्यम से हेडमास्टर को जो है मुक्त कराएगा। बट ये नशे में होता है एंड ये सो जाता है। इसी टाइम जो मास्टर है वो ऑफिस में जाता है और शांति से टाइगर से बात करता है एंड समहाउ जो टाइगर है वो मास्टर के शब्दों को समझ जाता है। मास्टर टाइगर को समझाता है कि उसे कोई भी मतलब आक्रामक कार्य नहीं करना है, मतलब कोई भी वायलेंस नहीं करनी है। एंड मास्टर जो है वो राजा को बैठे रहने का आदेश देते हैं जब तक कि हेडमास्टर सेफली रूम से बाहर नहीं जाता है। एंड फिर उसके निकलने के बाद मास्टर एंड राजा भी शांति से इमारत से निकलते हैं। एंड ऐसा देखकर जो भीड़ है बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो जाती है कि कैसे एक टाइगर एंड एक इंसान जो है एक साथ बाहर आ रहे हैं। मास्टर एंड राजा अब एक साथ रहते हैं, एक साथ ट्रैवल करते हैं। एंड जो भी इन दोनों को साथ में देखता है वो चौंक जाता है। बट ये दोनों जो है लोगों को बहुत ज़्यादा इंस्पायर करते हैं कि उन्हें जो है वायलेंस नहीं करनी है, बल्कि हमेशा नॉन वायलेंस पाथ पर ही चलना है। फिर ये दोनों माउंटेन रेंज पर रुकते हैं एंड वहीं अपने लिए गुफा में एक नया घर बनाते हैं। एंड इस गुफा में बहुत से लोग इन्हें देखने आते थे ताकि जान सकें कि कैसे एक आदमी एंड एक टाइगर जो है वो क्लोज फ्रेंड्स हैं एंड एक साथ जो है प्यार से रहते हैं। फिर एक दिन इनकी गुफा में एक औरत आती है एंड ये औरत बताती है कि वो मास्टर की वाइफ है जिसे वो छोड़कर आ गया है। एंड जो औरत है वो ये भी बताती है कि वो मास्टर के बच्चों की माँ भी है। बट मास्टर उसे समझाता है कि वो उसका पति था, बट अब वो वही सेम पर्सन नहीं रहा है बिकॉज़ अब वो बदल चुका है। जैसे कि राजा भी अब वो एग्रेसिव टाइगर नहीं रहा है जैसा कि वो होता था। ये सुनकर जो औरत है वो वहाँ से अकेले ही शहर लौट जाती है। अब जैसे जैसे दिन बीतते हैं राजा बूढ़ा हो जाता है एंड अब उससे जो है अपने लिए शिकार भी नहीं हो पाता है। एंड जब मास्टर जो है वो राजा की ऐसी हालत को देखता है तो मास्टर मालगुड़ी जू से एक जू कीपर को लाता है ताकि वो राजा को जू में सेफली रखे एंड राजा की पूरी टेक केयर करे। एंड जू कीपर जो है वो मान जाता है। मास्टर राजा को समझाता है कि राजा को अब जू में ही हैप्पीली रहना है जहाँ उसे पूरे प्यार से रखा जाएगा। एंड मास्टर उसे ये भी समझाता है कि उसे हर उस बच्चे को खुशी देनी है जो उसको देखने के लिए वहाँ पर आएगा। मास्टर राजा को ये भी बताता है कि उसे अब जू में कोई भी हिंसक कार्य या कोई भी शिकार करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसके बाद लास्ट में मास्टर बोलता है कि बहुत जल्द जब उनके शरीर जो है ख़त्म हो जाएंगे तो उनकी आत्माएं जो है फिर से मिलेंगी। एंड इसी नोट पर मास्टर जो है वो राजा को अलविदा कहता है, गुड बाय कहता है। तो यहाँ पर इस नॉवल की समरी ख़त्म होती है। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, have a nice day.